हेलो दोस्तों आज हम प्रजिस्टेंट सिस्टम के एक वाटर थरी के रिएल्ट डिसकस करेंगे तो सबसे पहले हम डिविडेंड देख लेते हैं जो इन्होंने डिकलेर किया है 14 रूपी का डिविडेंड किया है देख़न दहिए लिखा होगा है और इनकी फेस्ट वैलिउ कितनी है दस रपे तो इन्हों ने अपनी फेस वेल्यू का 140 परसेंट डिविडाइंट टिकलेर किया है और इसकी रिकोर्ड देट भी देख लेते हैं अब रिकोर्ड क्या इसकी अब जो इस डिवेडाइंट की रिकोर्ड डेट है वह है देखिए जहां पर लिखी होगी डिविडाइंट वेल भी जिरेखिए बैनाइश डेट टैन फर्बरी यह दस फर्बरी से पहले आपके पास जैसे होना चाहिए तभी आपको यह डिविडाइंट मिलेगा ठीक है चलिए अभी हम इनके रिजाल्टे डिसकस करते हैं अब देखिए जिए हम रिजल्ट पर आगया है जो बैल्यू दे रखी है जिस अभी की सबी रूपी रूपी जिन मिलियंस में तो आप द्यान रखेगा रूपी जिन मिलियंस ठीक है तो चले इंकम देखते हैं इनकी रिवैन्यू फ्रोण बंडूर्व डिळाख्यर ब्रेंड चला मिलियंस एसक वार्टर के रिजाल्ट है जे हैं पिछले त्रूम क्वार्टर के रिजाल्ट है और जेकम यह तुनकी नि-ट यह सब नव्य रेखना है तो देखिए जोले कि टोटल इंकम कितनी है 1174 94 million पिछले किखोटन में कितनी थी 101242 million पिछले साल च nervous Diet 93559 वानलका coil में कि कंपणी के पिछले कर्डर और क्या है और पिछले साल के सेंग क्वरीर्ट काफी इंक्रीज हुई है तो वाइस दियर्ट काफी अच्छे लग रहे हैं अभी हम खरचे देख लेते हैं कंपनी के अगर देखे इस क्वाटर के जो टोटल खर्चे वो है 9404 मिलियन और पिछले क्वाटर में थे 8887 मिलियन और पिछले साथ सेम क्वाटर में थे इस क्वाटर का वह है 1650.010 मिलियन और प्रोफिट अफ्टर टेक्स कितने है 1209.24 पिछले में था यह कह ना सेईन्ट और पिछले साल सेम क्वाटर में था 8 729.26 तो पिछले साल के सेम क्वाटर से रहे है और पिछले साल के सब्सक्राइब पिछले साल के से मुझी चाहिए तो हमारा प्रॉफिट आराउंड 45 से इंक्रीज हो गया है और पिछले साले कि पिछले कॉट से ब्रॉपंट क्रीज हें देख लेते हैं उससे हमें पता लग जाएगा कि अछे पृप्रे हैं सैंस्णा एक आब तो चली देखते हैं साल का जो बेसिक पर शेर है वो है 15 पे 82 पैसे पिछले को पिछले साल सेम क्वाटर का था गयर पे 50 पैसे तो फ्रेंड अनिंग पर शेर में भी हमें साफ साफ दिख रहा है कि हमारे रिजल्ट काफी अच्छे आया इस बार तो चलिए फ्रेंड अभी हम स्क्रिणर रोट इन सा पे आगे हैं तो कंपनी का मार्केट क्या में कितने हैं ग्यारा है चासोट फंजाक रोडर पे करेंट प्राइज चोरा सुन निर्ण में 52 वीक हाइस तारा सो 52 वीक लोग है 420 रुपे स्टोक की पी रेश्यू है 28.9 बुक वैल्यू है डबल थ्री 6 रुपी डिविडेंड इल्ड है 0.8 परसेंट आरोसी 18.6 परसेंट आरोई 13.9 परसेंट फेस वैल्यू है फेस वैल्यू है 10 तस रुपे तो फ्रेंड अभी हम इसका लोंग टाइम का चार्ट देख लेते हैं जिससे हमें पता लग जाएगा कि हमारे जरी हम इसमें निवेश करें तो हमारा रुपेयर कम रिस्क में है जार जार रिस्क में है जरी हमारा इंक्रीजिंग ओर्डर में हुआ इसका चार्ट तो वहां पर रिस्क कम रहता है हमारे इन्वेस्टमेंट का तो चलिए देखते हैं देखिए देखिए फ्रेंड वैसे त तो हमारा जी देखिए लोंग टर्म का जो चार्ट है इंक्रीजिंग ओर्डर में ही है अभी तक तो देखिए जहां पर जाके जन्वरी पंद्रा में जुरूर जहां पर आल टाइम इसने हाई लगा था फिर तीन साल के लिए लग वक्ति चार्ट चार साल के लिए इसके कम्पनी के चार्ट में कोई प्रॉलम नहीं लग रही अच्छा खासा है तो अभी चलिए देखते हैं शेर के बारे में कुछ अछी बात है जो इन्हों ने हमें बता इये कंपनी के ऊपर कोई भी करज्स नहीं है का कंपनी अच्छा-खासा डिविदेंट देती है और इस कोटन में भी दिये है हमने 25.49 पसेंट दे देती है अपने प्रॉटर प्रॉफिट का यह 25% डिविडेंड की रूप में दे देती है और इसकी सेल ग्रोफ कितनी है इसकी सेल ग्रोफ इस सरुफतार से बढ़ दिये और कुछ बुरी बाते तो इन्हों ने बताई ही नहीं है कि कंप्री के बार में इनको लगता है कुछ भी बुरा नहीं है चलिए फ्रेंड अभी हम EPS देखने हैं पिछले कुछ सालोगा देखिए फ्रेंड दोहेर नौ में इनका EPS है 9 रपे 22 पैसे दोहेर दस मेरा 14 रपे 38 पैसे दोहेर गेरा में 17 रपे 47 पैसे हो गये दोहेर बारा में 17 रपे 72 पैसे दोहेर तेरा में 23 पैसे 45 पैसे 14 में 30 स्रपे 16 पैसे 15 में 36 पैसे इस साल का लग रहा है कौन जार में पानवे पैसे तो फ्रेंड जरी हम EPS वाइज देखे तो मेरे कुछ एर में कोई प्रॉलम ही नहीं लग रही क्योंकि हर साल का EPS अर्णिक पर बढ़ता ही जा रहा है और सेल ग्रोथ भी काफी अच्छी है इन्होंने बताई है हमें तो फ्रेंड मेरे कुछ शेर में निवेस्ट करने में को सब्सक्राइब बहुत कम बोरिंग है तो कुछ खास नहीं है तो देखे फ्रेंड एक इनका देखे शेर होड़िक प्रेटन जी देखे पर मोटर के पास है अभी 30.90% के पास भी काफी मात्रा में है 18.70% दी आई के पास 29.100% और आप जैसे हम जैसे पुब्लिक के पास है 17.12% और अधर के पास है 2.16% तो फ्रेंड शेर होल्डिंग प्रेटन में कोई प्रोलम नहीं लग रही काफी अच्छ है तो चले एक बाद मनी के इंट्रोल साइट पर च देखने की जूरूत नहीं है चले एक बाद देख लेते हैं भाँ पर फिर भी री कन्फर्म करने के लिए देखे फ्रेंड के आगे हैं और जहां पर देखिए कंपनी का कोई भी शेर प्लेज नहीं है देखे जहां पर और शेर होल्डिंग पेरं तो मैंने आपको बता ही दि तो देखिए फ्रेंट जहां पर डेप्ट क्योटी देश होगा जीरो है जानकि कंपनी के ऊपर कोई भी डेप्ट नहीं है ठीक है तो मेरे को तो जे शेर्द निवेश करने के लिए अच्छा लग रहे है क्योंकि देखिए फ्रेंट जहां पर जड़ी हमने लोंग टरम पहले जोन पर फिर बान में इंक्रीज करने लगा और फिर देखा हमने एप लगा अपने 25 क्या था हमने देखा था शेयर होल्डिंग पैटरन वह भी अच्छा खासा था दिवीडेंड के पास बहुत और कोई भी बिश्यर नहीं है और डेप्टी क्यशी रेशोग जीरो है तो फ्रेंट मेरे को लग रहे है कि शियर में निवेश करने में कोई प्रॉल्ब नहीं है पर फ्रेंट जब भी आपने निवेश करना है आप खुद पहली रिसर्च कीजिए उसके बाद ही कुछ सीदेश प्रदाइ만 कृटर्बन सेयरे ने लूज़ारें खराइड भी घर रषदाइक झाल कयो कि अटूए दीजू कि टूए गू थo भी दीज़ा भी णिज़ारें टूए टूए ठाल कि तूए जासे भी ठीजू हमगाद हराँ भी प्लिजू आन तूए धि रहां कि दीज़ा दोग